बिहार के उस दौर की बात थी जब विद्यार्थियों को जिगर का टुकुडा कहा जाता था जब विद्यार्थियों को नकल करने की आजादी सी मिली हुई थी ये बात उस दौर की थी जब एक निजाम आया और ये सारी रवायतें बदल गए ये बात उस दौर की थी जब एक निजाम ने एक जटके में बिहार के जिलों की संख्या दोगुनी कर दी नमस्कार सौरब दुवेदी नाम है हमारा और आप देख रहे हैं लललटॉप के पलिटिकल किस्सों की खास सीरीज मुख्य मंत्री जिसके से एपसोड में हम बात करेंगे केदार पांडे की कॉंग्रिस के बाकी कई नेताओं की तरह केदार पांडे का करियर भी जाने ची इन ही ट्रैक पर था वकालत की डिग्री साथ में भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लेने का सेर्टिफिकेट कॉंगिनिस में सक्री केदार को फिर दूसर सर्टिफिकेट मिला 1952 में 31 साल का महथवान विधायक बन गया तो लाहा गाओं का लड़का अपने होम डिस्ट्रिक्ट चंपारण की बगहा सहरामनगर सीट से निर्वाचित हो ला दूसरी दफ़ा ऐसा हुआ तो श्री बाबू ने सरकार में मंत्री बनाया 1967 में केदार चुनाव हार गए और फिर अगले चुनाव में जिले की ही दूसरी सीट नौतन पर चले गए और जीत का सिलसिला फिर शुरू हो थे अब वो वरिष्ट मंत्री हो चुके थे विधायक दल के नेता के दाविदार भी इस दाविदारी में एहम रोल निभाया कॉंग्रेस दो हुई दो फार्ड दिल्ली से आला कमान दोरा अब्जर्वर भेजने का चलन तब भी था इंद्रा ने विधायक दल नेता के चुनाव के लिए हेमवती नंदन बवगुणा को भी जया बवगुणा ने केदार की दाविदारी अल्यकी थे और दरोगा प्रसाथ पर सहमती करा दिए कुछ बरस में फिर चुनाव हुए 1972 इस बार कॉंग्रेस आर ने 324 सदस्यों वाल उन्होंने इंद्रा की निर्देश पर गुल्दारी लाल नंदा को एक टास्क के साथ पटना भेजा नंदा पर विख्षक बनकर पटना आये तो उन्हें कई दाविदार दिखी पूर्व मुख्यमंत्री महमाया प्रसाथ से नहां पूर्व कार्यवाहक मुख्यमंत्री के तहर विधायकों को संदेश दे दिया गया मीटिंग बुलाइए और सर्व सम्मति से केंद्री नेत्रत को विधायक दल का नेता चुन्ने का अधिकार सौंग दीजिए ये एक नई सियासी शुरुआत थी ऊपर से नेता थोपे जाने की राइशोमारी सहमती वोटिंग इत पटना की नजर अब दिल्ली पर थी और वहां से नाम घोशित हुआ केदार पांडे का राजिपाल देवकांद बरुआ ने उन्यस मार्च उन्यस सुभात्तर को केदार पांडे को मुख्यमंत्री पर की शपत दिलवादी कैसा रहा उनका कारेकार जिगर के टुकडों को ठी किही बेहाल करने वाला जिल्य बनाने वाला लेकिन कानून के मोचे पर चौतर फाकतर के चंतर है वह था हुआ है कि मुक्यमंत्री पर समालते हैं के दार पांडे ने प्रशाषन की नखेल कस्नी शुरू करते हैं सबसे जाधा फोकस था कॉलेज एजुकेशन पर पिछले कई वर्षों से जिगर के टुकले विद्यार्खियों को छूट मिल रही थी नकल का पूरा तंत्र स्थापित हो गया था प्रफेसर भी क्लास छोड कोचिंग में लग गए थी किदारपांडे ने वी-सी बदलने से युनिवरस्टी का माहौल बदलने की शुरुबा दिए सबसे आधा चौपट हालता बिहार युनिवरस्टी मुजफर पुटका वहाँ आएस अधिकारी नागमणी को वी-सी बनाये गया इसके बाद पोलिस के कड़े पहरे में इम्ठिहान शुरू हो किताबे रखकर जवाब लिखने के चलन पर ब्रेक लग गया और पास होने वालों की दर पर भी ब्रेक लग गया उस बरस सिर्फ दस फीजदी स्टूडेंट पास हुए यूपी वालों न कुछ दशक बाद ऐसी ही सकती कल्यान सिंग की सरकार में देखी थी बोर्ड इक्जाम के दोरा पढ़ाई के लावा केडार की चिंता प्रशास्निक महकमे को दुरूस्त करना भी था उस समय बिहार और तब जारखन भी बिहार का हिस्सा था इसमें उन्निस जिले हुआ करते थे सिर्फ उन्निस केडार ने एक बैठक में ये संख्या बढ़ा कर 49 करते मतलब एक ही मीटिंग में 20 नए जिलों का एलान चमपारण जहां से वो खुद आते थे उसे पूर्वी और पश्मी बाट दिया गया बोच्पूर, रोतास, मदवनी, समस्तिपूर, गोपालगन, सीवान, बेगुसराय कई जिले बन गए कई शहर कद बदल गए इस कदम की पीछे केडार की द्रिष्ट क्या थी उनका तर्क था कि बड़े जिले होने के कारण प्रशास्निक कारियों में बाधा आती है UPSC से All India Services यानि IS और IPS Officer कम संख्या में भी हर काडर को एलॉट होते हैं योजना आयोग से भी वार्शिक आवंटन जो तब जिलों की संख्या के हिसाब से होता था उसे मिरधारित करने का एक पैमाना था वो भी उतना नहीं मिल पाता जितने के हम हगदार है केदार के तर्क और एक्षन यहां दुरुस्त लगते हैं लेकिन बिगडी कानून विवस्त था जिसकी शुरुआत उनके शपत के दिन ही हो गई उस पैमाने का क्याद 19 मार्च 1972 को मुख्यमंत्री पत की शपत लेने के बाद केदार पांडे समर्दकों से घिरे थे बधाईयां कबूल रहे थे तभी एक पुलिस अधिकारी भागता हुआ आया और उनके कान कुछ को सुचा गया मुख्यमंत्री फोरण उठे और अंदर के कमरे में जाकर फोल से चिपक बड़े और फिर कुछी देर में कार में बैटकर बाहर लवाना हो गई अखवार में अगले दिन दो सुर्खियां छपी पहली केदार पांडे ने मुख्यमंत्री की शपत ले और दूसी सुर्खी विधायक मजरूर हसन की पटना में हत्या मजरूल हसन खान CPI पार्टी की तरफ से हजारी बाग से विधायक चुने गए थे फ्लैट नंबर 102 में रहते रहे यहीं पर उन्हें गोली मार्दी में मुख्यमंत्री खबर मिलते ही मौके पर पहुंचे और वहीं से उचिस्तरी जांच के आदेश थे बाग में इस मामले में रामगर्ण के पूरू कॉंग्रेसी विधायक बोधुलाल की गरतारी भी हुई तेकि मामला किसी अहिराम के नहीं पहुंचे यह मुख्यमंत्री के का यादाओ के भाई की हत्या राम परिक्षण यादाओ को 6 अपरेल 1972 को पटना जिले के पतुवा सिलाम को रोड़ पर गोली मार दी लोगों ने इसमें पॉलिटिकल एंगल खोजवा तेकि मुख्यमंत्री ने कहा दोशियों को बक्षा नहीं जाएगा लेकिन इसे राजनेति खत्या नहीं माना जाना चाहिए इस घटना के ठीक एक बरस बाद एक तीसरी हाई प्रोफाइल हत्या हुए विधायक की हत्या इलजाम पुलिस पर लगा और फिर केदार का सिंग्धासन दोडने लगा सोशलिस्ट धारा के मदुभनी सीट से विधायक थे सूरज नारायन से भारत छुडवांदोलन के दोरान जेपी के साथ हजारी बाग जेल से भागने वाले सेनानी थे सूरज खौफ ऐसा कि अंग्रेजों ने पचास हजार का इनाम रखा था कमाल के वक्ता मजदूर हितों के गजब पैरोकार सूरज नारायन शमकों के लिए हिंद मजदूर सभा चलाते थे अप्रेल उने से चोगतर में उन्हें पता चला कि रांची की उशा मार्टिन कंपणी जबरही कर रही है उन्होंने कमपनी के ताथी सिल्वे रोड पर इस्तित दफ्तर के सामने आम रण अंशन चुरू कर दिया फिर पुलिस वल बहां पहुँचा और धरना देलेवारों पर लाठी चार्ज कर दिया गटना के जानकारों का कहना है कि इसमें कॉंग्रेस के शोहदे भी शामिल थे 14 अपरेल को हुए इस लाठी चार्ज में सूरज नारायन गुई तरह घायल हो गए और सर में पड़ी लाठी की चोट के चलते 21 अपरेल को उनकी अस्पताल में रिक्ती हो 22 अपरेल को सूरज नारायन की पटना के बासघाट पर आंजेश्टी हो जैप्रकाश नारायन बिलक करोने लगे सरकार पर उन्होंने संगीन इंजाम लगाए और आखरी में जानते हैं क्या नितांत रिक्तियत बाद नहीं कितना दुखी और निराश तुमें अपनी पत्नी रभावती की निधन पर भी नहीं गवा था जितना साथी सूरज के जाने पर और सरकार वो इस घटना पर क्या कर रही थी उसके समर्थकों रे कहा ये घटना सोशलिस्ट प्रेड यूनियन के भीतर राजपूद बनाम भू निता थे इंदिरा के करीबी जो लगातार के दार पर आरोप मढ़ रहे थे पटना के आकाश में रुखसती के बादल अब घुमड़ने लगे थे यह दिल्ली है दंब और देश की राजधानी राज इंदिरा का है और उनके प्रिंसिपल सेकेटरी पी एन हकसर का उनके कमरे में एक दुबला पतला पगड़ी धारी नया नवेला बिरूपेट खड़ा है उसके विभाग के मंत्री जी नाखुश है खुद ये सलाकार भी मंत्री जी के कथित भ्रश्ट तरीकों से नाखुश है हकसर दोनों का इलाज एक जटके में कर देते हैं नौजवान का विभाग वदल पर वित्ती इमामलों की ये नौजवान सलाकार थे डॉक्टर मन मोहन सिंग और मंत्री थे बिहार से आने वाले ललित नारायन मिश् ललित का करियर नई सेरे से परवान चढ़ा मिथला अंचल से आने वाले विनोधा नंद जहा की निठन के बाद उनकी लोगसभा सीट खाली हुई तो ललित बाबू जी थे फिर इंदिरा ने उन्हें विदेश व्यापार मंत्री बना दे यह नई नवेली कॉंग्रेस आर की सरकार थी अतुले घोश और एसके पाठल जैसे पुराने फंड मेनेजर अब संग्रिफन कॉंग्रिस में थी इंदिरा के लिए अब ये काम मुंबई में बैटकर रजनी पटेल कर रहे लेकिन इंदिरा और उनके बेटे राजीब को दिल्ली में भी लोग चाहिए थी ललित जल्दी पटना में कॉंग्रिस का ललित नाराइन मिश्र खेमा तैयार हो गया के दार पांड़े को इसकी भनक थी लेकिन ललित नाराइन की जीहजूरी उन्हें कबूर नहीं हुए फिर भी उन्होंने अपने हिस्से का दाव चला मंत्री मंडल के पुर्णर गठन का फैसला माई 1973 में उन्होंने मंत्री परशद से स्कीफा देने को कहा मंत्री नहीं माने तो जबरन निकाला और नए सरे से केबिनेट बनाई जिसमें 11 पुराने करदावर नेताओं की विदाई हो गए इन जमे जमाए नेताओं ने फिर लड़ित नाराइन की कोरस में स्वर मिलाने श अलपत में थे तो उन्हें स्तीफा देना पड़ा और अब्दुलकफूर कॉंग्रेस विधायक दलके नहीं नेता और उसी की चलते नए मुक्ष मंत्री बनी दिल्ली से केदार के लिए अभी एक आख्री सियासी परवाना आना बाकी था लेकिन इसमें साथ बरस का वक्त था 1977 के चुनाओं में कॉंग्रेस बुरी तरहारी केंद्र और फिर राज दोनों में लेकिन केदार पांड़े अपनी नौतन सीथ बचाने में सफल है कुछ महिने बाद इंद्रा ने प्रदेश कॉंग्रेस में जान खूकने के लिए सीता राम केसरी को अटाकर केदार पांड़े को प्रदेश अध्यक्ष तुणादी इंद्रा जब हाती पर सबार होकर बेलची में हुए दलित हत्याकान का मुआइना करने गई तब केदार ब सब्सक्ता में वाफसी हुई उस लोगसभा चुनाओ में इंगता के टिकट पर बिहार में तीन पूर्व कॉंग्रेसी मुख्यमंत्री चुनाओ लड़े और जीते कौन खगड़िया से सतीश परसाथ से बेतिया से केदार पांड़े तीसरे मुख्यमंत्री थे जगननात यो अपनी चाची के चलते जंजार कोड से चुना भार रही नतीजे आने के बाद केदार कोड केंदरी कैबिनेट में रेल का महत्मा मिला तो पूछ महीने बाद बिहार में विधान सभा चुना हुए कॉंग्रेस जीती और इस दफ़ा मुस्कुराने की बारिक केदार मिए संजे गांधी से करीबी के चलते केदार की दावेदारी किरारे हुई और जगननात मिश्र मुख्य मंत्री रही इसके बाद केदार पांडे की राजनीती शितिल पढ़ने लगी जनवरी 1983 में उन्हें बिना किसी प्रकट कारण के मंत्राले से रुकसत कर दिया गया केदार के के आवास पांच सवदर जंग रोट की प्रधान मंत्री के आवास एक सवदर जंग रोट से जादा दूरी नहीं थी लेकिन राजनेतिक दूरी बढ़ चुके थी 23 मार्च 1983 को केदार पांडे विदेश मंत्री पीवी नरसिल्मा राव की धर पहुंचे चाय और सियासी भविश्य पर चर्चा के रादे से लेकिन शाम को डॉक्टर उनके स्वास्त की चर्चा कर रहे थे केदार पांडे को ब्रेन हैम्रेज हो गया था और इसी की चलते दो दिन बाद एम्स में उनका निधन हो गया था उनकी सीट बेतिया पर उप्चुना हुए इंदिरा ने केदार के बेटे मनोज पांडे को टिकट दिया उनके सामने उतरे CPI के दिगज नेथा पीतामबर से सहन भूती लहर काम नहीं आई मनोज हार गए एक बरस बाद इंदिरा की हत्या हुई फिर से सहन भूती लहर इंदिरा के पक्ष्म और इस दफ़ा मनोज पांडे जीतने में काम्याब रहे बाद में इसी परिवार की तीसरी प्यूरी शाश्वत केदार के नाम के साथ सियासत बहुत सियासत जिसके माहिर खिलारी थे केदार राजी की जिसे बिहार के संदर में बाच रहे हैं हम इस मुख्यमंत्री सीरीज में अगले हंक में बात करेंगे लालू नीतीश, सुशील मोदी और राम विलास्त पासवान को सुर्खियां दिराने वाले मुख्यमंत्री अब्दुलकफूर की नमस्कार